दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। खबरों में आगे बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। आज की पहली खबर में देखिए, बिहार नगर निकाय चुनाव में बिहार स्टार मनोज बाजपेयी और पंकज त्रिपाठी बने ब्रांड एम्बेसडर, वोट डालने के लिए करेंगे प्रेरित। बड़ी खबर में देखिए, बिहार में आम लोगों को उचित कीमत पर मिलेगा बालू, नौ सौ बालू घाटों की बंदोबस्ती अक्टूबर में होगी पूरी। बड़ी खबर में देखिए, बिहार के चार जिलों में भारी बारिश के साथ वज्रपात का अलर्ट, सक्रिय रहेगा मानसून, छब्बीस जिलों में हल्की बारिश और मेघ गर्जन। बड़ी खबर में देखिए, बिहार के अस्पतालों में 12 अक्टूबर तक मुफ्त में होगी हृदय रोगों की जांच, सरकार चलाएगी अभियान। बड़ी खबर में देखिए, बिहार में इस साल गंगा में नहीं होगा दुर्गा प्रतिमाओं का विसर्जन, त्योहार को लेकर यह है पटना में तैयारी। तो आखिर क्या है पूरी खबर आपको विस्तार से बताएंगे। तो आगे बढ़ने से पहले आप सभी से अनुरोध है कि इस वीडियो को प्यारा लाइक जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के पहली और बड़ी खबर से। चलिए पहली खबर में देखिए, बिहार नगर निकाय चुनाव में बिहार स्टार मनोज बाजपेयी और पंकज त्रिपाठी बने ब्रांड एम्बेसडर, वोट डालने के लिए करेंगे प्रेरित। जी हाँ, बिहार में नगर निकाय चुनाव की प्रक्रिया चल रही है। बिहार में अगले महीने नगर निकाय चुनाव के लिए मतदान होना है। दो चरणों में दो सौ चौबीस नगर निकाय में आम चुनाव होगा। पहले चरण के लिए दस अक्टूबर को वोटिंग होगी और मतगणना बारह अक्टूबर को होगी। वहीं दूसरे चरण के लिए बीस अक्टूबर को वोट पड़ेंगे और काउंटिंग बाईस अक्टूबर को होगी। इन चुनाव में ज्यादा से ज्यादा वोटिंग कराने के लिए प्रयास शुरू हो गया है। बिहार के ये दो स्टार नगर निकाय चुनाव में वोट डालने के लिए जागरूक करेंगे। आपको बता दें कि अभिनेता मनोज बाजपेयी और पंकज त्रिपाठी को राज्य निर्वाचन आयोग ने नगर निकाय चुनाव के लिए ब्रांड एम्बेसडर मनोनीत किया है। मनोज बाजपेयी व पंकज त्रिपाठी मतदाताओं को निकाय चुनाव के तहत स्थानीय सरकार के प्रतिनिधि चयनित करने के लिए जागरूक करते दिखेंगे। बड़ी खबर में देखिए, बिहार में आम लोगों को उचित कीमत पर मिलेगा बालू, नौ सौ बालू घाटों की बंदोबस्ती अक्टूबर में होगी पूरी। जी हाँ, बिहार के पैंतीस जिलों के नौ सौ बालू घाटों की बंदोबस्ती अक्टूबर महीने में पूरी होगी। पटना सहित प्रत्येक जिले ने बंदोबस्ती प्रक्रिया के लिए टेंडर का अलग अलग कार्यक्रम जारी किया है। ऐसे में बंदोबस्ती पूरी होने और सभी प्रक्रियाओं को पूरा होने के बाद बालू खनन सभी बालू घाटों पर नवम्बर के पहले सप्ताह से शुरू होने की संभावना है। इससे राज्य सरकार का राजस्व बढ़ने की संभावना है। हालांकि सरकार के राजस्व का आकलन बंदोबस्ती प्रक्रिया पूरी होने के बाद ही हो सकेगा। बड़ी खबर में देखिए, इंटर व मैट्रिक का परीक्षा फॉर्म अब आठ तक भर सकेंगे। जी हाँ, बिहार बोर्ड ने इंटर और मैट्रिक 2023 के परीक्षा फॉर्म भरने की तिथि बढ़ा दी है। जिन छात्रों ने अभी तक परीक्षा फॉर्म नहीं भरा है वे आठ अक्टूबर तक ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। बोर्ड ने पहले पाँच सितंबर तक का समय दिया था। बोर्ड ने कहा कि जिन छात्रों का पंजीयन शुल्क अभी तक जमा नहीं हो पाया है उनका पंजीयन शुल्क भी आठ अक्टूबर तक जमा किया जा सकता है।
बड़ी खबर देखिए, बिहार में जाति आधारित जनगणना के लिए वेबसाइट और ऐप जल्द। जी हाँ, राज्य में जाति आधारित गणना कराने के लिए एक विशेष वेबसाइट एवं ऐप को विकसित करने की कवायद तेज हो गई है। इसे विकसित करवाने की ज़िम्मेदारी सामान्य प्रशासन विभाग ने बेल्ट्रॉन को सौंपी है। वेबसाइट एनआईसी की मदद से तैयार की जा रही है। ऐप को तैयार करने से संबंधित डीपीआर बन गया है और इसके लिए टेंडर की प्रक्रिया भी जल्द शुरू होने जा रही है। टेंडर में सभी नियमों का पालन करने वाली कंपनी का चयन कर लिया जाएगा। इसके बाद संबंधित कंपनी को ऐप तैयार करने की ज़िम्मेदारी सौंपी जाएगी। इस ऐप और वेबसाइट के अक्टूबर मध्य तक तैयार हो जाने की संभावना है। इसका तैयार होने के बाद ही जाति आधारित गणना का कार्य सूबे में विधिवत शुरू हो सकेगा। जाति गणना करने में इस विशेष ऐप की भूमिका बेहद अहम साबित होगी। गणना करने वाले सभी प्रांगणों के पास मौजूद मोबाइल या टैब पर इस ऐप को इंस्टॉल किया जाएगा। इसी की मदद से ही व्यक्ति का पूरा विवरण इस पर भरा जाएगा। इसे सबमिट करते ही इसका पूरा डाटा एक विशेष वेबसाइट पर चला जाएगा, जिससे विभागीय अधिकारी कभी भी देख सकते हैं और इसकी जाँच कर सकते हैं। बड़ी खबर में देखिए, बिहार के चार जिलों में भारी बारिश के साथ वज्रपात का अलर्ट, सक्रिय रहेगा मानसून। छब्बीस जिलों में हल्की बारिश और मेघ गर्जन। जी हाँ, बिहार में सितंबर महीने में भी मानसून मेहरबान है। पूरे महीने मानसून की सक्रियता से राज्य के सभी जिलों में बारिश होती रही है। इसी बीच वज्रपात और ठनका गिरने से एक सौ से ज़्यादा लोगों की मौत भी हुई है। बारिश से खरीफ की फ़सलों को फ़ायदा हुआ, जिससे किसानों के चेहरे खुल उठे हैं। आज भी मौसम विभाग ने रिपोर्ट जारी कर दिया है, जिसमें मौसम विभाग के मुताबिक चार जिलों में भारी बारिश के साथ वज्रपात की आशंका जताई गई है। वहीं राज्य के छब्बीस जिलों में हल्की बारिश और मेघ गर्जन का पूर्वानुमान लगाया गया है। मौसम के जानकारों के मुताबिक पश्चिमी मानसून ट्रप उत्तर पंजाब क्षेत्र से होते हुए दक्षिण पूर्व बिहार, उत्तर प्रदेश से हरियाणा से बंगाल की खाड़ी होती जा रही है। इससे प्रभाव से बिहार में बारिश हो रही है और वज्रपात की घटनाएँ देखी जा रही है। मौसम विभाग ने कहा कि पूर्णिया, अररिया, किशनगंज और कटिहार जिलों में भारी बारिश होने का पूर्वानुमान है। इन जिलों में वज्रपात से नुकसान भी हो सकता है, इसीलिए नागरिकों को सुरक्षित स्थानों पर रहने की चेतावनी दी गई है। राज्य के छब्बीस जिलों में हल्की से मध्यम दर्जे की बारिश होगी। शेष हिस्सों में मौसम सामान्य रहेगा। बड़ी खबर में देखिए, बिहार के फर्जी सर्टिफिकेट से दसवीं में दाखिला, छह राज्यों में नेटवर्क एफआईआर दर्ज। जी हाँ, कोरोना काल में फर्जी सर्टिफिकेट से दसवीं में दाखिला लेने का खुलासा हुआ। इस मामले में बिहार समेत छह राज्यों के बिरानवे शिक्षण संस्थानों के खिलाफ हरियाणा में मामला दर्ज किया गया है। जाँच के घेरे में आए Bihar board of open schooling examination Patna के चार छात्रों पर फर्जी सर्टिफिकेट से दसवीं में दाखिले का आरोप है। वहीं हरियाणा में कुल एक सौ उनतीस छात्रों ने दसवीं के फर्जी प्रमाण पत्र पर दाखिला लेकर बारहवीं बोर्ड उत्तीर्ण की है। एक सौ उनतीस छात्रों में से फरीदाबाद के तेरह छात्र हैं। मामले का खुलासा होने के बाद सभी के खिलाफ सेक्टर सत्रह थाना में शनिवार को एफआईआर दर्ज कराई गई है। एफआईआर में फर्जी सर्टिफिकेट तैयार कर देने वाले छह राज्यों के बिरानवे शिक्षण संस्थान के नाम भी है। सेक्टर सत्रह थाना और आर्थिक अपराध शाखा के पुलिस मामले की जांच कर रही है।
बड़ी खबर में देखिए, पटना में इस बार दुर्गा पूजा पर नजर आएंगे भव्य पंडाल, जोरों पर तैयारियां। जी हाँ, देश भर में दुर्गा पूजा की तैयारी काफी उत्साह के साथ की जा रही है। बिहार की राजधानी पटना में भी दुर्गा पूजा उत्सव को लेकर तैयारियां जोरों शोरों पर हो रही है। इस साल पटना में दुर्गा पूजा का आयोजन भव्य तरीके से किया जाएगा। इसके लिए पटना शहर में जगह जगह भव्य और आकर्षक पंडाल बनाए जा रहे हैं। पटना के बोरिंग रोड चौराहा पर कोलकाता के विक्टोरिया मेमोरियल के तर्ज पर भव्य दुर्गा पंडाल बनाया जा रहा है। इस पंडाल की ऊंचाई 60 फीट और चौड़ाई 50 फीट रखी गई है। 12 फीट की मां दुर्गा की मूर्ति को एक ही फ्रेम में बनाया जाएगा। बता दें कि पंडाल को बनाने में 5 लाख की लागत आएगी, जबकि मूर्ति पर 1.5 लाख रुपए खर्च होंगे। इसी तरह पटना के डाक बंगला चौराहे पर इंडोनेशिया मंदिर के तर्ज पर पंडाल बनाया जा रहा है। वहीं पटना के सिपारा स्थित एतवारपुर पूजा पंडाल को भी काफी भव्य तरीके से बनाया जा रहा है। यहाँ दुर्गा पूजा पंडाल को तमिलनाडु के मदुरई मीनाक्षी अम्मन मंदिर की तर्ज पर बनाया जा रहा है। वहीं खाजपुरा शिव मंदिर दुर्गा पूजा समिति इस बार फिल्म बाहुबली के माहिष्मती महल की तर्ज पर दुर्गा पूजा पंडाल का निर्माण करा रही है। पंडाल में दुर्गा माँ की 14 फीट की प्रतिमा लगाई जाएगी और यह लाइटिंग भी काफी आकर्षक होने वाली है। बड़ी खबर में देखिए, बिहार में नया जामताड़ा बन रहे हैं नवादा, नालंदा और शेखपुरा। 13 महीने में हुए 44 करोड़ के साइबर फ्रॉड। जी हाँ, बिहार में नवादा, नालंदा और शेखपुरा जिले तेजी से साइबर ठगी के केंद्र के रूप में सामने आए हैं। झारखंड का जामताड़ा देश भर में साइबर ठगी के लिए कुख्यात है। अब बिहार में नालंदा का कतरीसराय, शेखपुरा का शेखपुरसराय और नवादा का काशीगंज, वारलिसगंज और पकरी बरवा और नया जामताड़ा बनते जा रहा है। इन स्थानों पर हर महीने 4 से 5 दिन दूसरे राज्यों की पुलिस किसी न किसी साइबर ठग की तलाश में आती रहती है। बीते 13 दिन के भीतर यहाँ 44 करोड़ रुपए से ज्यादा के साइबर फ्रॉड हुए हैं। इन इलाकों में सबसे ज्यादा महाराष्ट्र, तेलंगाना, दिल्ली, कर्नाटक और तमिलनाडु की पुलिस के आने का सिलसिला जारी है। इस साल जनवरी से अब तक की स्थिति पर नजर डालें तो कई लोगों से ठगी कर करोड़ों रुपया जमा करने वाले बड़े साइबर ठग पकड़े जा चुके हैं। इनकी साइबर ठगी के तौर तरीके भी समय के साथ तेजी से बदलते जा रहे हैं। बड़ी खबर में देखिए, गोपालगंज में 55 लाख का पंडाल कोलकाता के बिड़ला मंदिर के तर्ज पर बन रहा है पंडाल, वहीं के 20 कारीगर दे रहे हैं अंतिम रूप। जी हाँ, कोरोना संक्रमण से उबरने के 2 साल बाद अब एक बार फिर से गोपालगंज में पंडालों का निर्माण अब अपने अंतिम चरण में है। कहीं कोलकाता के बिड़ला मंदिर तो कहीं अयोध्या के श्री राम मंदिर तो कहीं केदारनाथ के साथ दुबई के बुर्ज खलीफा टावर के प्रतिरूप का पंडाल तैयार किया जा रहा है। लाइटिंग की भी खूब व्यवस्था की गई है। स्टेशन रोड स्थित राजा दल पूजा समिति 55 लाख रुपए का भव्य पंडाल बना रहा है। यह कोलकाता के बिड़ला मंदिर जैसा होगा। 18,500 वर्ग फुट में फैले इस पंडाल की लंबाई 120 फुट, चौड़ाई 125 फुट और ऊंचाई 110 फुट रहेगी। वहीं शहर के बंजारे मोड़ स्थित न्यू राजा दल पूजा समिति अयोध्या में बने श्री राम मंदिर के स्वरूप का पंडाल बनवा रहा है। इस पूजा पंडाल की लंबाई 110 फीट व चौड़ाई 74 फीट रहेगी, जबकि ऊंचाई 101 फीट की होगी। कोलकाता के संदीप दादा के देखरेख में इस पंडाल का निर्माण हो रहा है। इसी तरह शहर के हाजियापुर मोड़ स्थित एन एच 27 पर महाराजा दल पूजा समिति दुबई के बुर्ज खलीफा का टावर के प्रतिरूप पंडाल का निर्माण करवा रहा है।
बड़ी खबर में देखिए, बिजली विभाग को फरमान, दशहरा मेले में लाइन नहीं कटनी चाहिए, दुर्गा पूजा, दिवाली, छठ के लिए कमर कस लो। जी हाँ, बिजली कंपनी ने दुर्गा पूजा, दीपावली और छठ महापर्व में निर्बाध बिजली देने की तैयारी की है। पूजा के दौरान आम लोगों को बिजली को लेकर किसी तरह की परेशानी न हो, इसके लिए भरपूर बिजली खरीदने की योजना बनी है। लोगों को दी जाने वाली बिजली व्यवस्था में कोई खराबी न हो और उसे अविलंब दूर किया जा सके, इसके लिए प्रखंड से लेकर जिला मुख्यालय तक विशेष कंट्रोल रूम बनाया गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अभी आम दिनों में हर रोज 6000 से बासठ सौ मेगावाट बिजली आपूर्ति की जाती है। अधिक गर्मी हो तो चौसठ सौ से पैंसठ सौ मेगावाट तक की बिजली आपूर्ति की जाती है, लेकिन पूजा के दौरान कम से कम 500 मेगावाट बिजली की खपत और बढ़ने की उम्मीद है। कंपनी ने अभी अधिकतम सड़सठ सौ सत्ताईस मेगावाट बिजली की आपूर्ति की है। ऐसे में इससे भी अधिक बिजली आपूर्ति की योजना पर कंपनी ने काम किया है। बड़ी खबर में देखिए, बिहार के अस्पतालों में 12 अक्टूबर तक मुफ्त में होगी हृदय रोगों की जांच, सरकार चलाएगी अभियान। जी हाँ, उनतीस सितंबर विश्व हृदय दिवस से 12 अक्टूबर तक बिहार स्वास्थ्य विभाग हृदयघात से होने वाले मौतों की रोकथाम के लिए निःशुल्क जांच सह चिकित्सा परामर्श पखवाड़ा का आयोजन किया जा रहा है। इस दौरान राज्य के सभी सदर, रेफरल, अनुमंडलीय प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों, शहरी स्वास्थ्य केंद्रों से लेकर जीविका के सीएलए केंद्रों तक में जांच की व्यवस्था उपलब्ध कराई जाएगी। स्वास्थ्य विभाग के मुफ्त जांच पखवाड़े के दौरान जांच के लिए अस्पताल पहुंचने वाले सभी रोगियों की ब्लड प्रेशर एवं मधुमेह रोग की स्क्रीनिंग की जाएगी। इन जांच के दौरान किसी व्यक्ति में अगर हृदय रोग की आशंका दिखी तो उन्हें उपचार के लिए बेहतर स्वास्थ्य संस्थानों में रेफर किया जाएगा। इसके अलावा जिन लोगों को हृदय संबंधी बीमारियों का खतरा नहीं होगा, उन्हें बेहतर खान पान एवं जीवन शैली में सुधार संबंधी जानकारी भी दी जाएगी। बड़ी खबर में देखिए, एक अक्टूबर से महेंद्रू घाट से चलेगी लग्जरी क्रूज, अब रात में कर सकेंगे गंगा नदी की सैर। जी राजधानी पटना में अब लोग रात में भी गंगा का सैर कर सकेंगे। पटना वासियों के लिए अच्छी खबर है। आगामी एक अक्टूबर से महेंद्रू घाट से अब लग्जरी क्रूज चलेगी, जिस पर सवार होकर लोग दिन में तो सैर करेंगे ही, इसके साथ ही रात में भी गंगा नदी का सैर कर सकेंगे। Tourism association of Bihar Mahendru Ghat पर लग्जरी क्रूज चलाएगा। सुबह दस बजे से रात नौ बजे तक गंगा नदी में से चलाया जाएगा। जहाज की टिकट बुकिंग के लिए जल्द ऐप लॉन्च किया जाएगा। ऑनलाइन टिकट बुकिंग कर लोग चार किलोमीटर तक गंगा की सैर कर सकेंगे। इसके साथ ही लग्जरी क्रूज में बर्थडे पार्टी और मैरिज डे मनाने की भी व्यवस्था की गई है। इसके लिए यदि तीन घंटे की यदि बुकिंग करनी होती है तो पंद्रह हजार रुपये लगेंगे, जबकि दो घंटे के लिए बुकिंग पर बारह हजार पाँच सौ रुपये लगेंगे। वहीं जहाज की बुकिंग यदि तीस अक्टूबर तक करते हैं तब पच्चीस प्रतिशत डिस्काउंट दिया जाएगा। खाने पीने के सामान के लिए अलग राशि देनी पड़ेगी। इस क्रूज में चालीस से अधिक लोग सवार नहीं हो सकते हैं।
बड़ी खबर में देखिए, बिहार में इस साल गंगा में नहीं होगा दुर्गा प्रतिमाओं का विसर्जन, त्योहार को लेकर यह है पटना में तैयारी। जी हाँ, दुर्गा पूजा को लेकर पटना जिला प्रशासन ने बड़ा फैसला लिया है। इस बार दुर्गा पूजा के बाद होने वाली विसर्जन यात्रा के दौरान किसी भी मूर्ति का विसर्जन गंगा में नहीं किया जाएगा। इसको लेकर विधिवत पटना प्रशासन की ओर से आदेश भी जारी कर दिया गया है। साथ ही संबंधित अधिकारियों को निर्देश दिया गया है कि सभी जगह सीसीटीवी कैमरे को लगवाया जाए। इसके मॉनिटरिंग के लिए एक व्यक्ति को स्पेशल ड्यूटी पर लगाए। उन्होंने बताया कि पूजा समिति की बड़ी ज़िम्मेदारी होती है कि मूर्ति देखने आने वाले श्रद्धालुओं को किसी भी तरह की कोई परेशानी ना हो। उन्होंने ये भी कहा कि अश्लील गाना बजाने वालों पर भी कार्रवाई की जाएगी। अगर कोई पूजा समिति अश्लील गाना बजाते पाए गए तो उनका लाइसेंस रद्द कर समिति के अध्यक्ष समेत अन्य सदस्यों पर कार्रवाई की जाएगी। और अंत की बड़ी खबर में देखिए, हरिहर क्षेत्र का विश्व प्रसिद्ध सोनपुर मेला इस बार 6 नवंबर से 7 दिसंबर तक होगा आयोजित, तैयारी हुआ शुरू। जहां विश्व प्रसिद्ध हरिहर क्षेत्र सोनपुर मेले का आयोजन 6 नवंबर से 7 दिसंबर तक पर्यटन विभाग एवं जिला प्रशासन के द्वारा संयुक्त रूप से किया जाएगा। मेले का उद्घाटन 6 नवंबर को होगा। मेले के सफल आयोजन को लेकर डीएम राजेश मीना ने 10 कोषांगों का गठन किया है ताकि मेले का आयोजन बेहतर ढंग से किया जा सके। स्वागत समिति कोषांग का वरीय प्रभारी जिला परिवहन पदाधिकारी जनार्दन कुमार तो प्रभारी पदाधिकारी सदर डीसीएल आर पुष्पेश कुमार को बनाया गया है। आज के लिए बस इतना ही। इसी तरह बिहार के डेली न्यूज़ देखने के लिए आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।